Your Excellency राश्पती Bolsonaro सबसे पहले मैं BRICS के सफल से इंचालन के लिए राश्पती पूतीन को बदाई देता हूँ आपके गाइडन्स और इनिशेटिव की वज़े से वैस्ट्विक महमारी के समय में भी BRICS अपनी गती को बरकरार रख पाया है अपनी बात आगे रखने से पहले मैं President Rama Fosa को जन्मदिवन्ष की शुबकामनाय देता हूँ Excellencies, इस साल के समीट का थीम BRICS Partnership for Global Stability, Shared Security and Innovative Growth प्रासंगिक तो है ही किन्तु दूर दर्शी भी है विश्व में महत्वपूर्ण जीओ स्ट्राटेजिक बडलाव आ रहे हैं जिनका प्रभा Stability, Security और Growth पर पढ़ना और पढ़ता रहेगा और इन तीनों क्षेत्रों में ब्रिस्की भूमी का एहम होगी Excellencies, इस वर्श दूसरे विश्वयुद्ध की पचतरवी वर्शगांड पर हम वीर गति पाये सैनिकों को सरधांजली देते हैं भारत से भी 2.5 मिलियन से अधिक भीर इस युद्ध में युरोप, आफ्रिका और साउथ इस एशिया जैसे कई फ्रंट्स पर सक्रिय थे इस वर्श उनाइटेड नेशन्स की स्थापना की पचतरवी वर्शगांड भी है युएन के एक संस्थापक सदस्य के रूप में भारत मल्टि लेटरिलिजम का द्रट समर्थक रहा है भारतिय संस्कृति में भी पूरे विश्व को एक परिवार की तरह माना गया है अता हमारे लिए युएन जैसी संस्था का समर्थन स्वाभाविक था युएन के मुल्यों के प्रति हमारा कमिट्मेंट अडिग रहा है पीस कीपिंग ऑप्रेशन्स में सबसे अधीक बीर सैनीक भारत नहीं खोये है किन्तु आज मल्टी लेटरल सिस्टीम एक संकट के दौर से गुजर रहा है ग्लोबल गवर्नस के समस्तानों की क्रेडिबिलिटी और इफेक्टिवनेस दोनों पर ही सवाल उठ रहे हैं इसका प्रमुक कारण यह है कि इन में समय के साथ उचीत बढ़लाव नहीं आया ये अभी भी पचरतर साल पुराने विश्व की मानसिक्ता और वास्विक्ता पर आधारित है भारत का मानना है कि विएन सिकुरिटी काउंसिल में रिफॉर्म्स बहुत ही अनिवारिय है पर हमें अपने ब्रिक्स पार्टनर्स के समर्धन की अपेक्षा है युएन के अतिरिक्त कई अन्य अंतराष्ट्य संस्ताय भी वर्तबान वास्त्रिक्ताओं के अनुसार काम नहीं कर रहे है WTO, IMF, WHO जैसे इंस्टिटूशन्स में भी सुधार होना चाहिए Excellencies, आतंकवाद आज विश्व के सामने सबसे बड़ी समस्या है हमें ये सुनिशित करना होगा कि आतंकवादियों को समर्थन और सहायता देने वाले देशों को भी दोशी ठहराय जाए और इस समस्या का संगठित तरीके से मुकाबला किया जाए हमें खुशी है कि रूश की अध्रिक्स्ता के दोरान ब्रिक्स काउंटर टरुरिजम स्ट्रेजी को अंतिम दूप रूप दे दिया गया है यह एक महत्वपूर उपलब्दी है और भारत इस कारे को अपनी अध्रिक्स्ता के दोरान और आगे बढ़ाएगा एक्सलेंसी कोवीड के बात की वैस्विक रीकवरी में ब्रिक्स एकॉनोमिस की एहम भूमिका होगी हमारे बीच वीश्वकी 42% 42% से अधिक आबादी बस्ती है और हमारे देश ग्लोबल एकॉनोमिके मुख्य एंजिन वे से है ब्रिक्स देशों के बीच आपसी व्यापार बढ़ाने का बहुत स्कोब है हमारे आपसी संस्ताय और सिस्टिम्स जैसे ब्रिक्स, इंटर बैंक कोपरेशन मेकनिजम, न्यू डेवलोप्मेंट बैंक, कंटिजेंट रिजर्व अर्रेजमेंट और कस्टम्स कोपरेशन आदी भी बैस्वीक रिकवरी में हमारे योगदान को इफेक्टिव बना सकते हैं भारत में हमने आत्म निर्भर भारत अभ्यान के तहट एक व्यापक रिफाम प्रोसेस शुरू किया है यह कैम्पेन इस विशे पर आधारी था है कि एक सेल्फ रिलाइंट और रेजिलियन भारत पोस्ट कोवीड अर्थेववस्ता के लिए फोर्स मल्टिप्रायर हो सकता है और ग्लोबल वेल्यू चेंज में एक मजबूत योगदान दे सकता है इसका उधारण हमने कोवीड के दोरान भी रेखा जब भारतिय फार्मा उद्योग के छमता के कारण हम 150 से अधिक देशों को आवशक दवाईयां भेज पाएं जैसा मैंने पहले भी कहा है हमारी वेक्सिन उत्वादन और डिलिवरिक शमता भी इस तरह मानवता के हीत में काम आएगी भारत और दक्षिन अफरिका ने कोवीड नाइटीन वेक्सिन उप्चार तता जाँच समंधी इंट्रलेक्ट्वली प्रोपर्टी एग्रिमेंट्स में छूट दये जाने का प्रस्ताव रखा है हमें आशा है कि ब्रिक्स के अन्य देश भी इसका समर्थन करेंगे अपनी ब्रिक्स अज्यक्सता के दोरान भारत डिजिटल हेल्थ और ट्रेडिशनल मेडिसिन में ब्रिक्स सहयोग बढ़ाने पर कार्य करेगा इस मुश्किल वर्ष में भी रुशी अज्यक्सता में पीपल टू पीपल रिस्तों को बढ़ाने के लिए कई इनिशेटिव लिए गए जैसे कि ब्रिक्स फिल्म फेस्टिबल और युवा वेग्यानिकों और युवा राजनईकों की बैठक है इसके लिए मैं राश्पति पूतीन का हार्दिक अभिनदन करता हूँ एक्सलेंसीच 2021 में ब्रिक्स के 15 वर्ष पूरे हो जाएंगे पिछले सालों में हमारे बीच लिये गए विभिन्द निर्णों का मुल्यांकन करने के लिए हमारे शेर्पा एक रिपोर्ट बना सकते हैं 2021 में अपने अध्यक्ता के दोरां हम ब्रिक्स के तीनों स्तंभों में इंट्रा ब्रिक्स सयोग को मजबूत करने का प्रहत्ना करेंगे हम इंट्रा ब्रिक्स एक जूरता को बढ़ाने और इस उद्देश के लिए ठोज संस्तागत फ्रिमबर्ग डेवलप करने का प्रयास करेंगे मैं फिर एक बार राष्प्रदिपूतिन के सभी प्रयासों का अभिनंदन करते हुए मेरी बात को समाप्त करता हूँ धन्यवाद